हे एवरीवन वेलकम बैक आज के इस वीडियो में हम Leetcode का क्वेश्चन नंबर फोर्टी करने वाले हैं कॉम्बिनेशन सम टू और ये क्वेश्चन हमारा कॉम्बिनेशन सम वन जो हमने लास्ट वीडियो में किया था, और हमारा जो सबसेट टू प्रॉब्लम था, उन दोनों का कॉम्बिनेशन है ये प्रॉब्लम अगर आपने वो दोनों क्वेश्चन कर रखे हैं तो आप इस क्वेश्चन को आसानी से कर सकते हो। एक्चुअली हम टेम्पलेट देख चुके थे बैकट्रैकिंग का सबसेट वाले क्वेश्चन में। तो सबसेट में हमने उस क्वेश्चन को दो तरीकों से किया था सबसेट टू में उसको दो तरीकों से किया था। उसके बाद हमारे लिए क्वेश्चन सारे ईजी हो चुके हैं, ठीक है? अगर आपने कॉम्बिनेशन सम प्रॉब्लम नहीं देखा तो प्लीज़ उसको देखिए जाके, तो अभी आपको ये अच्छे से समझ में आ जाएगा आज का प्रॉब्लम क्या है, ठीक है? तो यहाँ पे क्या है देखो given a collection of candidate for example आपको कैंडिडेट दे रखे हैं, ठीक है? और साथ में आपको टारगेट दे रखा है, ठीक है? आपको करना क्या है, वो सारे के सारे कॉम्बिनेशन बनाने हैं जिनका सम एट आ रहा हो, ठीक है? बट यहाँ पे एक डिफरेंट चीज़ है जो कि कॉम्बिनेशन सम में थी। कॉम्बिनेशन सम में क्या था, हम एक ही एलिमेंट को मल्टीपल टाइम्स यूज़ कर सकते थे, अनलिमिटेड टाइम्स यूज़ कर सकते थे। इसमें क्या है, हम एक चीज़ को एक ही बार यूज़ करेंगे, एक एलिमेंट को आप एक ही बार यूज़ कर सकते हो। तो ये है, तो ये देखो एग्जाम्पल एक ये रहा इसका टू फाइव टू वन टू, ये हमारे पास इनपुट था और टारगेट था फाइव, तो हमारे पास क्या आ गया आउटपुट, ये दो आउटपुट आ गए, समझ रहे हो। अब इसको सोल्व करने की कोशिश करते हैं। पहले एक्चुअली इसको सोल्व करने के लिए हमें अपने अरे को सॉर्ट करना पड़ेगा। क्यों करना पड़ेगा वो देखने के लिए पहले हम इसको ऐसे ही देखते हैं कि क्या आउटपुट आएगी मेरे पास। देखिए two five two one two है मेरे पास इनपुट, ठीक है, तो देखते हैं अब मेरे पास क्या है, two five two one and two. इसका मतलब क्या है, मैं अपने कॉम्बिनेशन को स्टार्ट कर सकता हूँ टू से, मैं अपनी कॉम्बिनेशन को स्टार्ट कर सकता हूँ फाइव से, मैं अपनी कॉम्बिनेशन को स्टार्ट कर सकता हूँ फिर से टू से, मैं अपनी कॉम्बिनेशन को स्टार्ट कर सकता हूँ वन से एंड टू से। ओके, तो ये हो गया कुछ, ठीक है। मैं अपनी कॉम्बिनेशन को यहाँ से स्टार्ट कर सकता हूँ। और यहाँ पे हमने क्या किया, ये हमने इतनी ब्रांचेज ओपन की, ये हम फॉर लूप लगा के अपनी इतनी ब्रांचेज को ओपन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया मेरा जीरोथ इंडेक्स, ये हो गया मेरा फर्स्ट इंडेक्स, ये हो गया मेरा सेकंड इंडेक्स, ये हो गया थर्ड इंडेक्स, ये हो गया मेरा फोर्थ इंडेक्स, ठीक है। अब यहाँ पे टारगेट की बात कर लो, मेरा टारगेट क्या था यहाँ पे, जो मेरा इनिशियल टारगेट था वो था मेरा फाइव, तो यहाँ पे टारगेट कितना था, फाइव था। अगर मैं टू ऐड कर दूंगा टारगेट कितना रह जाएगा, थ्री रह जाएगा। अगर मैं फाइव ऐड कर दूंगा टारगेट कितना रह जाएगा, जीरो रह जाएगा। फिर से टू ऐड कर दूंगा टारगेट कितना रह जाएगा, थ्री रह जाएगा। यहाँ पे टारगेट फोर रह जाएगा और यहाँ पे टारगेट फिर से थ्री रह जाएगा। अब यहाँ पे देखो, ये तो मेरा एक बेस कंडीशन है, है ना। इफ अगर हमारा टारगेट, अगर हमारा टारगेट किसके इक्वल हो गया, जीरो के इक्वल हो गया, हम इस आगे ब्रांचेस को ओपन नहीं करेंगे, बस ये मेरा आंसर मिल गया मेरे को यहाँ पे, ठीक है। ये ब्रांच हम आगे ओपन नहीं करेंगे, ये मेरा आंसर मिल गया। अब यहाँ पे हम आगे फर्दर ब्रांचेस ओपन कर सकते हैं। टू, हम क्या कर सकते हैं, जीरोथ इंडेक्स पे थे, हम जीरो इंडेक्स को दोबारा नहीं ले सकते क्योंकि हम एक एलिमेंट को एक ही बार ले सकते हैं, है ना। तो हम फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ ये इंडेक्स यहाँ पे दोबारा ले सकते हैं।
ठीक है, तो यहाँ पे इसको मैं साइड में करता हूँ ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो समझने में। तो यहाँ पे हम फर्स्ट इंडेक्स जो कि क्या है फाइव, और यहाँ पे टू, यहाँ पे वन एंड यहाँ पे टू। तो इन दोनों को मैं दोबारा ऐड कर सकता हूँ टू के टू के साथ। इन दोनों को मैं दोबारा ऐड कर सकता हूँ टू के साथ। तो मैं कुछ ऐसे कर सकता हूँ, two comma five, two comma two, two comma one and two comma two. तो ये मेरे अरे हो गए, ये मेरे अरे हो गए सारे के सारे। ठीक है, आई होप आप समझ पा रहे होंगे मैं कर क्या रहा हूँ। मैं एलिमेंट्स को ऐड कर सकता हूँ ना, है ना। तो ये मेरी और ब्रांचेस ओपन हो गई। अब ये फर्स्ट इंडेक्स, ये सेकंड इंडेक्स, ये थर्ड इंडेक्स, ये फोर्थ इंडेक्स को मैं आगे फिर से ऐड कर सकता हूँ। अब यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे टारगेट थ्री था, अब मैंने यहाँ पे फाइव ऐड कर दिया तो टारगेट नेगेटिव में चला गया। ठीक है, यहाँ पे टारगेट, ये देखो टारगेट मेरे को थ्री ऐड करना था बट मैंने यहाँ पे फाइव ऐड कर दिया तो टारगेट नेगेटिव टू चला गया। तो इससे क्या होगा, हम इस आगे फर्दर यहाँ से ब्रांचेस को ओपन नहीं करेंगे। अब यहाँ पे क्या करेंगे हम, ये टू है, अब यहाँ पे हमने टारगेट थ्री था, हमने टू ऐड कर दिया, टारगेट कितना हो गया, वन हो गया यहाँ टारगेट। यहाँ टारगेट थ्री था, हमने वन ऐड कर दिया, यहाँ पे टारगेट टू रह गया, और यहाँ पे थ्री था और टारगेट कितना था, टारगेट थ्री था और यहाँ पे टारगेट वन रह गया यहाँ पे। ठीक है, अब हम फिर से आगे ब्रांचेस को ओपन करके देखते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे हम सेकंड इंडेक्स था, सेकंड इंडेक्स के बाद यहाँ पे हम थर्ड इंडेक्स और फोर्थ इंडेक्स के यहाँ पे दो ब्रांचेस ओपन कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पे थर्ड इंडेक्स को ऐड करेंगे तो थर्ड इंडेक्स क्या है मेरा, ऊपर आप देख सकते हैं zero one two three, third index मेरा क्या है, थ्री है, zero one two three, third index मेरा वन है ना। तो मैं क्या कर सकता हूँ यहाँ पे टू टू वन, ठीक है, और यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ two two two, fourth index मेरा टू है, आप देख सकते हैं zero one two three four, fourth index two है, तो मैंने यहाँ पे टू ऐड कर दिया। अब यहाँ पे टारगेट देखो क्या होगा, यहाँ पे टारगेट वन था, है ना, बट हमने क्या किया यहाँ पे वन ही ऐड किया तो टारगेट यहाँ पे जीरो हो गया, ये बेस कंडीशन हो गई, ये एक आंसर मेरे को ये मिल गया। ठीक है, और यहाँ पे फोर था और यहाँ पे फोर्थ इंडेक्स पे क्या किया हमने ऐड टू ऐड किया, ठीक, और यहाँ पे हमने टू ऐड किया, टारगेट था वन, ठीक है, तो हमने यहाँ पे नेगेटिव वन हो गया, तो हम इसको आगे फर्दर एक्सप्लोर नहीं करेंगे और ये मेरे को आंसर मिल गया। ठीक है, सही है। अब यहाँ से हम एक ही ब्रांच ओपन कर सकते हैं, ठीक है, हम यहाँ से हम ब्रांच ओपन कर सकते हैं, फोर्थ इंडेक्स ऐड कर सकते हैं यहाँ पे। अगर हम यहाँ पे फोर्थ इंडेक्स ऐड करेंगे तो यहाँ पे टू वन और फिर से यहाँ पे टू ऐड कर सकते हैं, तो यहाँ पे टारगेट कितना हो गया, अब ज़ीरो हो गया यहाँ पे भी। ठीक है, तो यहाँ पे एक आंसर मेरे को ये मिल गया। तो डुप्लीकेट आंसर मिल रहे हैं, देखो एक ये आंसर मिल गया टू टू वन और टू वन, तो ये डुप्लीकेट हो गया। देखो एक आंसर मेरे को मिल गया टू टू वन, एक हो गया मेरे को टू वन टू, ये दो आंसर डुप्लीकेट है। और भी मिलेंगे ऐसे आंसर आपको यहाँ पे। देखो अगर आप इसको आगे फर्दर, और यहाँ पे तो आगे और ओपन करेंगे नहीं क्योंकि फोर्थ इंडेक्स पे ही थे हम, और आगे तो ऐड नहीं करेंगे। तो मतलब क्या है यहाँ पे हमें डुप्लीकेट आंसर मिल रहे हैं यहाँ पे। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे ना, हम इसको सॉर्ट करेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे तीन बार टू है, एक बार वन है और एक बार फाइव है, ठीक है? तो इसको सोर्ट करेंगे तो क्या लिखा आएगा यहाँ पे? वन आएगा एंड फिर टू आएगा तीन बार एंड then फिर फाइव आएगा, समझ रहे हो? अब यहाँ पे देखो आप, अब हम अपने कॉम्बिनेशन को कहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं? हम अपने कॉम्बिनेशन को वन से स्टार्ट कर सकते हैं, टू से स्टार्ट कर सकते हैं, फिर से टू से स्टार्ट कर सकते हैं, फिर से टू से स्टार्ट कर सकते हैं एंड फाइव से स्टार्ट कर सकते हैं अपने कॉम्बिनेशन को, ठीक है? तो ये मेरी ब्रांचेज ओपन हो जाएंगी। ये जीरोथ इंडेक्स के लिए, फर्स्ट इंडेक्स के लिए, सेकंड इंडेक्स के लिए, थर्ड इंडेक्स के लिए एंड फोर्थ इंडेक्स के लिए। ब्रांचेस कैसे स्टार्ट होंगी मेरी? स्टार्टिंग में हम ले लेंगे स्टार्ट को ज़ीरो, ठीक है? तो यहाँ पे हमारी ब्रांच चलेगी ज़ीरो से लेके फोर तक और आपको टारगेट आपका कितना आपका फाइव है, समझ रहे हो? बट देखो यहाँ से तीन बार अगर हम टू से अपने कॉम्बिनेशन को स्टार्ट करेंगे तो ये डुप्लीकेट मेरे को देंगे बाद में, ठीक है? तो मैं क्या करूँगा, इसको ब्रांच को आगे प्रोसीड नहीं करूँगा और इस ब्रांच को आगे मैं प्रोसीड नहीं करूँगा, समझ रहे हो? अब मैं क्या करता हूँ, आगे चलता हूँ। तो अब मैं यहाँ पे वन के साथ दोबारा वन ऐड नहीं कर सकता, मैं जीरोथ इंडेक्स दोबारा ऐड नहीं कर सकता। तो मैं यहाँ पे फर्स्ट इंडेक्स ऐड कर सकता हूँ जो कि क्या है, टू, वन कोमा टू, ठीक है? फर्स्ट फर्स्ट इंडेक्स ऐड कर दिया, सेकंड इंडेक्स पे भी क्या है, टू है, one comma two. Third index पे भी क्या है, टू है, एंड फोर्थ इंडेक्स पे क्या है, फाइव है, ठीक है? तो कुछ इस तरह से मैं इसको ऐड कर सकता हूँ। अब यहाँ पे टारगेट की बात करते हैं। ऊपर टारगेट था मेरा फाइव, मैंने वन ऐड कर दिया, टारगेट रह गया फोर। फोर के बाद मैंने यहाँ पे टू ऐड किया तो टारगेट कितना रह गया, टारगेट रह गया यहाँ पे टू, टारगेट यहाँ पे टू रह गया। अब यहाँ पे एक और चीज़ मेरे को बतानी थी आपको। अब यहाँ पे चलो टारगेट लिख देता हूँ पहले। यहाँ पे टारगेट फोर था, मैंने टू ऐड कर दिया, यहाँ पे भी टारगेट टू रह गया और यहाँ पे भी टारगेट टू रह गया और यहाँ पे टारगेट नेगेटिव वन हो गया। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या हो रहा है, अब यहाँ पे भी टू है सेकंड, यहाँ पे भी टू है। अब एक ही चीज़ को मैंने तीन बार करूँगा तो डुप्लीकेट मिलेंगे, मतलब यहाँ पे एक बार टू ऐड कर दिया, फिर से टू ऐड कर दिया, फिर से टू ऐड कर दिया, तो मेरे को डुप्लीकेट देंगे। तो मैं इसको मैं स्किप करूँगा यहाँ पे, ये आगे ब्रांच मेरी आगे नई ब्रांचेस क्रिएट नहीं होगी यहाँ से, मैं सिर्फ फर्स्ट वन टू को कंसिडर करूँगा, समझ रहे हो। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, फिर से वही काम करूँगा मैं। अब यहाँ पे फर्स्ट इंडेक्स था, अब मैं यहाँ पे आगे तीन ब्रांचेस खोल सकता हूँ सेकंड इंडेक्स के लिए, ठीक है। यहाँ पे सेकंड इंडेक्स के लिए एक ब्रांच ओपन कर सकता हूँ, थर्ड इंडेक्स के लिए ब्रांच ओपन कर सकता हूँ एंड फोर्थ इंडेक्स के लिए ब्रांच ओपन कर सकता हूँ। अगर मैं ऐसा करूँगा तो क्या होगा, देखो सेकंड इंडेक्स पे क्या है, सेकंड इंडेक्स पे है टू है, समझ रहे हो। अब थर्ड इंडेक्स पे भी है तो टू, ठीक है, बट मैं एक को ही कंसीडर करूंगा क्योंकि ये तो मुझे डुप्लीकेट दे देगा, तो इसको तो मैं कंसीडर करूंगा ही नहीं।
ठीक है। और फोर्थ इंडेक्स पे क्या है, फाइव है, वन टू फाइव। इसको भी मैं क्या करूँगा, ये मेरा टारगेट नेगेटिव में चला गया। देखो अब टारगेट टू था, मैंने टू ही ऐड किया, ये जीरो बन गया। इसको तो मैं कंसिडर ही नहीं करूँगा क्योंकि ये डुप्लीकेट आ रहा था, ठीक है। अब यहाँ पे टारगेट टू था, मैंने ऐड कर दिया फाइव, तो टारगेट नेगेटिव थ्री, नेगेटिव थ्री चला गया यहाँ पे, समझ रहे हो। इसको भी आगे फर्दर कंसिडर नहीं करूँगा। तो एक आंसर मुझे मिल गया यहाँ पे वन टू टू, एक आंसर मिल गया मेरे को। अब ऊपर चलते हैं। अब ये टू है, ठीक है। अब इसकी मैं आगे ब्रांचेज ओपन कर सकता हूँ, ठीक है। तो मैं इसकी ब्रांचेज ओपन कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे इसकी ब्रांचेज ओपन होगी, एक होगी, ऐसे करके दिखाता हूँ आपको। एक ब्रांच ओपन होगी इसकी सेकंड इंडेक्स के लिए, एक थर्ड इंडेक्स के लिए और एक फोर्थ इंडेक्स के लिए, समझ रहे हो। और अगर ऐसे ब्रांच ओपन करूँगा मैं तो क्या होगा, तो टू के साथ सेकंड इंडेक्स पे क्या है, टू ही है, तो टू ऐड कर सकता हूँ। थर्ड इंडेक्स पे क्या है, टू है, तो टू ऐड कर सकता हूँ। फोर्थ इंडेक्स पे क्या है, फाइव है, तो मैं यहाँ पे फाइव ऐड कर सकता हूँ। अब टारगेट देखो क्या होगा यहाँ पे, यहाँ पे टू था, ठीक है, पहले टारगेट फाइव था, मैंने टू ऐड कर दिया, यहाँ पे टारगेट थ्री रह गया था। अब थ्री टारगेट था, मैंने टू ऐड कर दिया, यहाँ पे टारगेट वन रह गया, समझ रहे हो। यहाँ पे टारगेट भी वन रह गया और यहाँ पे टारगेट तो माइनस टू चला गया। अब यहाँ पे देखो क्या हो रहा है, यहाँ पे फिर से टू टू आ गया। मैं इसको तो कंसिडर नहीं करूँगा आगे क्योंकि ये दोनों सेम हो गया, ठीक है। जब एलिमेंट सेम आ गया तो मैं इसको कंसिडर ही नहीं करूँगा आगे। अब आगे चलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ये सेकंड इंडेक्स था, अब यहाँ पे दो ब्रांचेज मैं और ओपन कर सकता हूँ इसके आगे, एक थर्ड इंडेक्स के लिए एंड एक फोर्थ इंडेक्स के लिए। अब थर्ड इंडेक्स पे टू है तो थर्ड इंडेक्स पे टू कर दिया मैंने, फोर्थ इंडेक्स पे फाइव है तो two comma two comma two comma five. तो यहाँ पे टारगेट देखो, यहाँ पे वन चाहिए था मुझे, टू ऐड कर दिया, यहाँ पे माइनस वन हो गया यहाँ पे टारगेट। और यहाँ पे वन चाहिए था मैंने फाइव ऐड कर दिया, यहाँ पे टारगेट माइनस फोर हो गया। तो इससे क्या होगा, आगे ये ब्रांचेस फर्दर प्रोसीड नहीं करेंगी, है ना। तो एक आंसर ही मिला हुआ है मुझे, वही मिला हुआ है। और ये क्या है, ये एक बेस कंडीशन है फाइव, ठीक है। यहाँ पे टारगेट फाइव था, टारगेट मैंने यहाँ पे फाइव ही ऐड कर दिया, यहाँ पे टारगेट जीरो हो गई, बेस कंडीशन है, तो दो आंसर मिल गए मेरे को, एक फाइव मिल गया यहाँ पे और एक आंसर मेरे को मिल गया यहाँ पे ये वन टू टू, तो ये दो आंसर मिल गए मेरे को, ठीक है। ये मेरा ट्री है, अगर ऊपर से देखोगे आप, ये मेरा ट्री है। अब मैं क्या करता हूँ ना, इसका कोड लिख के दिखाता हूँ आपको, आपको समझ आ जाएगा। गाइस, DSA के साथ साथ डेवलपमेंट स्किल्स बहुत इंपॉर्टेंट है। डेवलपमेंट के लिए आप हमारी वेबसाइट कोडप्रोक डॉट कॉम पे जाके विजिट कर सकते हैं। आप मेरा React का कोर्स चेकआउट कर सकते हैं और हमारा बैकएंड का कोर्स Django चेकआउट कर सकते हैं। आपको ईजी टू अंडरस्टैंड लैंग्वेज में, इन टेक्नोलॉजी में इन डेप्थ नॉलेज हो जाएगी अगर आप इन कोर्सेज को फॉलो करोगे।
तो आप इनका करिकुलम जाके देख सकते हैं, ठीक है। करिकुलम जाके देखेंगे तो आपको समझ आएगा कि कितना सही डिज़ाइन किया हुआ है हमने इस कोर्स को, जिससे आपका टाइम भी वेस्ट ना हो और पूरे की पूरी नॉलेज भी आपको मिल जाए, ठीक है। इंटरव्यू क्वेश्चन से लेके प्रोजेक्ट्स तक आपको सब कुछ देखने को मिलेगा। और अगर आप इन कोर्स को फॉलो करोगे, आई गारंटी यू गाइस, आपको बहुत फ़ायदा होगा इन कोर्सेज का। ईजी टू अंडरस्टैंड लैंग्वेज में आपको इन डेप्थ नॉलेज और शायद किसी कोर्स में ना मिले, तो इसलिए मैं कहूँगा कि आप इन कोर्सेज को एक बार सिलेबस देखें और देन उसके बाद एनरोल कीजिए इन, इन कोर्सेज के अंदर, ओके। एंड अब आगे बढ़ते हैं। सेम कोड है वैसे तो, अगर मैं आपको बताऊँ ना, सेम कोड है ये कोड और इस कोड में थोड़ा सा डिफरेंस होगा। मैं लिख के दिखा देता हूँ बाकी आपको पूरा, ताकि आपको कन्फ्यूज़न ना हो। बैक ट्रैक मेरे फंक्शन का नाम रखता हूँ एक, ठीक है। एज अ इनपुट लेगा ये अरे, एज अ लाइक अरे लेगा, ठीक है, और अपना टारगेट लेगा। एक आउटपुट अरे भी होगा मेरे पास, और एक होगा मेरे पास टेम्प अरे जो कि ब्लैंक होगा, और स्टार्ट करेंगे हम ज़ीरो से। अब ये स्टार्ट वाली ट्रिक मैं आपको बार बार बता चुका हूँ। अब स्टार्ट इंडेक्स है एक तरह से, ठीक है। तो क्या क्या मतलब है इससे, ठीक है। अब इस पहले मेरा स्टार्ट रहेगा, अब मेरी लूप चलेगी ना स्टार्ट से लेके एंड तक चलेगी। इस केस में स्टार्ट रहेगा मेरा ज़ीरो, ठीक है, ज़ीरो से लेके एंड तक। इस केस में फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे थे, इस केस में मेरा स्टार्ट रहेगा टू से लेके फोर तक, आई प्लस वन हो जाएगा मेरा स्टार्ट, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ पे थे, अगली हमने अगली हमने तीन ब्रांचेस ओपन करने हैं, वो हमें पता कैसे लगेगा, हम आई एथ फर्स्ट इंडेक्स पे थे, उसके बाद हम सेकंड इंडेक्स से लेके एंड तक जाएंगे। तो ऐसे काम करते हैं। मैं आपको फिर से कह रहा हूँ, सबसेट क्वेश्चन में सेकंड अप्रोच कराई थी मैंने फॉर लूप वाली, वो उसमें मैंने ड्राई रन करके दिखाया था आपको अच्छे से कैसे काम करता है। उसके बाद सबसेट टू क्वेश्चन कराया था, उसमें भी करके दिखाया था आपको। उसके बाद हमने कॉम्बिनेशन क्वेश्चन किया, फिर उसके बाद कॉम्बिनेशन सम भी किया। तो सात चारों के चार क्वेश्चन में मैंने आपको बताया कि अब कैसे प्रॉपर अच्छे से काम करेगा। आई होप इसमें भी आपको समझ आ चुका होगा हम कैसे काम करता है वो, ठीक है। तो उसके बाद मैं क्या करता हूँ यहाँ पे, ये हो गया बैक ट्रैक, और इसके बाद हम आगे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले वही बेस कंडीशन, अगर आपका टारगेट ज़ीरो से कम चला गया मतलब हम आगे प्रोसीड नहीं करेंगे, ठीक है। अगर आपका टारगेट हो गया ज़ीरो, इसका मतलब आपको आंसर मिल चुका है, तो हम क्या करेंगे, आउटपुट अरे में पुश कर देंगे। क्या पुश करेंगे हम, टेम्प अरे का क्लोन बना के पुश कर देंगे, समझ रहे हो। उसके बाद हमें नॉर्मल फॉर लूप चलानी है, ठीक है। Let I equals to start से आई क्या होगा, start and I should be less than array dot length and I plus plus. अब मुझे करना क्या है यहाँ पे, सेम काम करना है, लाइक टेम्प अरे डॉट पुश, क्या पुश करना है, अरे एट आई एथ। उसके बाद मैं बैक ट्रैक करूँगा, उसके बाद मैं बैक ट्रैक करूँगा।
और बैक ट्रैक लाइक अरे तो पास करूँगा ही। टारगेट में से माइनस करना पड़ेगा मुझे। अरे एट आई ये तो मुझे करना पड़ेगा, क्यों करना पड़ेगा? फॉर एग्जांपल मैं फाइव था मेरा टारगेट अगर मैं उसमें वन ऐड करूँगा टारगेट फोर आ जाएगा ना तो फाइव माइनस जो भी नंबर होगा उसको माइनस करना पड़ेगा, तभी मेरा टारगेट सही मिलेगा मेरे को नेक्स्ट टाइम ठीक है? आउटपुट अरे वैसे का वैसे ही रहेगा टेम्प अरे वैसे का वैसे ही रहेगा स्टार्ट चेंज होगा। ये कैसे चेंज होगा? इसमें बच्चे कंफ्यूज होते हैं कंफ्यूज होने वाली बात है नहीं इसमें देखो। फिर से वो एग्जाम्पल ले रहा हूँ फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हैं हम, ठीक है? इसके बाद यहाँ पे हमने आगे तीन ब्रांचेज ओपन करनी है तो वो कौन सी तीन ब्रांचेज होंगी? आई प्लस वन होगा ना मेरा नेक्स्ट स्टार्ट अब स्टार्ट क्या होगा? टू से लेके फोर तक। तो स्टार्ट कुछ नहीं आई प्लस वन हो जाएगा मेरा। स्टार्ट क्या हो जाएगा मेरा? आई प्लस वन ठीक है? और पॉप भी करना पड़ेगा। पॉप मैं आपको बहुत बार बता चुका हूँ, पर यहाँ पे बता देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ पे पहुँच गए। अब Recursion कैसे काम करती है? बिल्कुल पहले डेप्थ में जाएँगे हम। हमने ट्री भले ही ऐसे बनाया हो बट Recursion पहले डेप्थ में जाएगी। मतलब पहले ये काम होगा, फिर ये काम होगा, फिर ये काम होगा, और फिर उसके बाद ये काम होगा। जब ये काम होगा, हमारी एग्जीक्यूशन यहाँ से यहाँ पे दोबारा जाएगी। और जब यहाँ से यहाँ एग्जीक्यूशन दोबारा जाएगी तो हमें जो नंबर जो हमने एलिमेंट ऐड किया था उसको फिर से निकालना भी पड़ेगा। ठीक है? तो वही काम करेंगे टेम्प अरे डॉट पॉप बट यहाँ पे एक चीज़ हम भूल रहे हैं, वो क्या है? वो ये फॉर एग्जांपल हमने यहाँ पे लूप चलाई, ठीक है? फोर लूप चलाई यहाँ से लेके यहाँ तक। अब यहाँ पे ये टू था और ये टू था, एलिमेंट सेम था तो हमें स्किप करना था। ऐसे नीचे यहाँ पे हो रहा था, यहाँ पे यहाँ पे भी ये दो एलिमेंट सेम थे, हमने इसको स्किप किया। तो स्किप कैसे करेंगे? हम फर्स्ट वाला तो उठा लेंगे। मतलब अगर आई, देखो अगर आई मेरा स्टार्ट के इक्वल हुआ, हम उसको तो पिक कर लेंगे, उसके अलावा हम पिक नहीं करेंगे अगर सेम हुआ तो, ठीक है? मतलब क्या होगा, हम उसको हटा देंगे अगर मेरा जो आई है वो स्टार्ट से तो ज़्यादा हुआ। अब यहाँ पे जो फर्स्ट केस में क्या है, मेरा स्टार्ट क्या है, ज़ीरो है, बट यहाँ पे आई क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। मतलब मेरा जो आई है वो स्टार्ट से बड़ा हुआ और वो सेम हुआ प्रीवियस एलिमेंट के, तो हम उसको स्किप कर देंगे। तो ये मैंने आपको समझाया था सबसेट टू प्रॉब्लम में भी, यहाँ पे भी एक बार लिख देता हूँ ये कंडीशन। इफ़ क्या है, अगर आई है वो स्टार्ट से बड़ा है, मतलब हम फर्स्ट को तो हमने कंसिडर कर लेंगे, अगर फर्स्ट के अलावा कोई एलिमेंट हुआ उसकी हम बात करेंगे। If I is like greater than start and array at I equals to array at I minus one, इस केस में हम क्या करेंगे, कंटिन्यू कंटिन्यू कर देंगे। तो ये कंडीशन है जो हमने लगानी थी, बस ये हमारा कोड हो गया। अब इसको एक बार लाइक रन करके देखते हैं। फॉर एग्जांपल मेरे पास एक अरे है, सेम अरे है। फॉर एग्जांपल यहीं से उठा लेते हैं ये अरे, यही उठा लेते हैं पूरा। तो मैंने वहाँ से कॉपी पेस्ट कर लिया। अब मैं क्या करता हूँ ना, अपने कैंडिडेट्स को पहले सॉर्ट करना पड़ेगा मेरे को, तो सॉर्टेड पास करना है क्योंकि मेरे को, तो कैंडिडेट्स डॉट सॉर्ट, जावास्क्रिप्ट में सॉर्ट ऐसे होता है guys, A comma B A minus B. और इसके बाद मैं क्या करूँगा, अपने बैक ट्रैक को कॉल करूँगा, जिसमें मैं पास करूँगा पहले कैंडिडेट्स पास कर दूँगा, टारगेट पास कर दूँगा, और एक ऊपर बना लेते हैं एक आउटपुट अरे भी, कॉन्स्ट आउटपुट अरे, और यहाँ पे हम आउटपुट अरे भी पास कर देते हैं, जिसमें कि मेरा काम होगा सारा। और यहाँ पे मैं कंसोल डॉट लो करके देखूँगा अपने आउटपुट अरे को, तो ये देखो सही आंसर आ रहा है one two two and five. तो अब यहाँ पे अगर आप बिल्कुल, हाँ जी एक चीज़ और कर सकते हैं आप, फॉर एग्जांपल लाइक हमारा अरे सॉर्टेड है तो उसका फ़ायदा उठा सकते हैं हम। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे टारगेट नेगेटिव वन में चला गया था ना, और अगला टारगेट नेगेटिव फोर था और अरे सॉर्टेड है, मतलब अगर यहाँ पे ही मेरा टारगेट नेगेटिव में जा रहा है तो इसका मतलब अगला भी टारगेट नेगेटिव में जाएगा। मतलब मेरे को पूरे फोर लूप में फॉर एग्जांपल आगे सौ एलिमेंट सौ ब्रांचेस भी होती है तो मेरे को किसी को देखने की जरूरत ही नहीं थी, तो मतलब वो कंडीशन भी मैं यहाँ पे लगा सकता हूँ सिंपल, ठीक है। तो यहाँ पे चेक कर लूँगा मैं, इफ़ क्या चेक करना है, अब यहाँ पे ऊपर देखो आपका टारगेट था ऊपर वन, नीचे एलिमेंट हमने ऐड किया टू, है ना, मतलब अगर एलिमेंट बड़ा हो गया टारगेट से, समझ रहे हो, इफ़ अरे एट आई, अगर ये एलिमेंट बड़ा हो गया मेरे टारगेट से तो मैं ब्रेक कर दूंगा, क्योंकि मुझे अगला देखने की ज़रूरत ही नहीं, क्योंकि मेरा अरे सॉर्टेड है। और यहाँ पे मैं क्या करूँगा, तो ये अभी भी रन करके देखते हैं, सही आंसर आ रहा है, बिल्कुल सही आंसर आ रहा है। और मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, मैं यहाँ पे मैं एक चीज़ और कर सकता हूँ, एक फंक्शन बना सकता हूँ मैं कुछ इस तरह से, जैसे उन्होंने कॉम्बिनेशन सम नाम टू नाम का फंक्शन बनाया, तो वैसा फंक्शन बना सकता हूँ मैं, बैक ट्रैक यूज़ कर लूँगा उसमें। तो फंक्शन बना लेते हैं कॉम्बिनेशन सम टू, ठीक है, एज इनपुट लेगा ये कैंडिडेट्स एंड टारगेट, और इस फंक्शन के अंदर मैं क्या करूँगा, ये सब काम कर लूँगा, और कैंडिडेट्स को सॉर्ट भी करना पड़ेगा मेरे को, तो वो सॉर्ट भी कर लूँगा मैं, और यहाँ पे रिटर्न कर दूँगा मैं, रिटर्न कर दूँगा अपना आउटपुट अरे। और अब मैं कॉम्बिनेशन सम टू को कॉल करके देख सकता हूँ, फॉर एग्जांपल कॉन्स्ट आंसर आ जाएगा मेरा कॉम्बिनेशन सम टू को, यहाँ पे कैंडिडेट्स एंड टारगेट पास करके, एंड अगर मैं अपना आंसर देखूंगा तो क्या आना चाहिए मेरे पास, सेम आना चाहिए, बिल्कुल सेम आ रहा है, सही आ रहा है। तो कुछ ऐसा कर सकता हूँ मैं, ठीक है। तो इसको हटा देता हूँ नीचे से या कमेंट आउट कर देता हूँ। तो ये मेरा आउटपुट हो चुका है, मेरा पूरा कोड बन चुका है। और कुछ लोग क्या करते हैं, इस बैक ट्रैक को इस फंक्शन के अंदर बनाते हैं, तो आप वो भी बना सकते हैं if you want to, like back track function मैंने अंदर बना दिया, तो इससे it doesn't matter, right. For example मैं फिर से रन करके दिखा देता हूँ आपको एक बार।
तो तो सही आंसर आ रहा है। और मैं इसको क्या करता हूँ, इसको अगर मैं Leetcode पे देखूँ, मैं पेस्ट करके, तो आंसर सही आना चाहिए। आप Leetcode पे डायरेक्ट कोडिंग कर सकते हैं, ये सिर्फ मैं इसलिए करता हूँ क्योंकि मेरे को ये कोड आपको देने भी हैं बाद में, तो इसलिए मैं अभी फाइल्स बना रहा हूँ कोड की, तो डायरेक्ट मैं गिट पे पुश कर रहा हूँ इसको, ठीक है। तो यही है, एक सबमिट करते हैं। और काफ़ी ईजी क्वेश्चन था, अगर आपने पुराने क्वेश्चन कर रखे हैं तो ईजी था। आई होप आपको समझ आ गया होगा। अब मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।